हे गाइज, मेरा नाम देवबिंद और आप सभी लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल Tech Dev में स्वागत है। तो दोस्तों, ये है लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का ट्यूटोरियल नंबर 36। अगर आपने अभी तक ट्यूटोरियल नंबर 35 नहीं देखा है तो आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं, या तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक के ऊपर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये है इंसर्ट मेनू का पार्ट 10, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा header and footer ऑप्शन के बारे में। ओके, तो चलिए आज का ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने अपना LibreOffice Impress software start कर लिया है। अगर आपने अभी तक इसको स्टार्ट नहीं किया तो आप अपने स्टार्ट मेनू पे क्लिक करिए और स्टार्ट मेनू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है इम्प्रेस, और इम्प्रेस सर्च करने के बाद आपको अपने कीबोर्ड से इंटर का बटन प्रेस करना है। इसको प्रेस करते ही आपका लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का सॉफ्टवेयर स्टार्ट हो जाएगा, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, अगर आपके सिस्टम में लिब्रे ऑफिस का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं है तो आप इस वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक के ऊपर क्लिक करके आप इस सॉफ्टवेयर को download कर सकते हैं और ईजिली आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉलेशन का मैंने एक वीडियो भी बनाया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां पे क्लिक करके आप मेरे उस वीडियो को देखकर आप इस सॉफ्टवेयर को download और इंस्टॉल करना सीख सकते हैं। ओके, तो चलिए आज के ये टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने अपना सॉफ्टवेयर ओपन कर दिया और सॉफ्टवेयर को ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरा स्लाइड है इसके नीचे यहाँ पे कुछ भी टाइप नहीं है और इस स्लाइड के ऊपर भी यहाँ पे कुछ भी टाइप नहीं है, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, अगर आपको अपने स्लाइड के नीचे date, time और slide number लगाना है तो आप इसको लगा सकते हैं। इसको लगाने के लिए आपको जाना है आपके अपने इंसर्ट मेनू में और इसमें जाने के बाद आपको यहाँ पर header and footer ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने से आपका header and footer का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, तो जो आपका स्लाइड है इसके ऊपर आप केवल footer लगा सकते हैं। footer में आप केवल date एंड time, कोई नाम और slide number दिखा सकते हैं। ओके, तो चलिए हम अपने स्लाइड का सेटअप करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर टाइप है इंक्लूड ऑन स्लाइड, इसके बाद यहाँ पर टाइप है date एंड time. तो अगर आप में ये अनचेक है तो आप इसको चेक कर लीजिए। इसको चेक करते ही आपका ये बॉक्स हाईलाइट हो जाएगा, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसको चेक करने के बाद नीचे आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे। पहला मिलेगा फिक्स, तो आप इसमें क्लिक करके आप यहाँ पर कोई फिक्स date एंड time लगा सकते हैं जो ऑटोमेटिक चेंज नहीं होगा। अगर आप चाहते हैं कि जो आपका date एंड time है ये ऑटोमेटिक प्रतिदिन अपडेट होता रहे तो आपको यहाँ पे वेरिएबल के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पे फॉर्मेट का एक ऑप्शन, तो आप यहाँ पे क्लिक करके आप इसमें अलग-अलग फॉर्मेट का date एंड time सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे एक date एंड time सेलेक्ट करता हूँ। इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको डाउन साइड में यहाँ पे एक footer का ऑप्शन मिलेगा। अगर ये अनचेक है तो आप इसको चेक कर दीजिए। इसको चेक करते ही आपका नीचे का एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा, जिसके बॉक्स में आपको क्लिक करके जो भी नाम टाइप करना है आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया Tech Dev. ओके, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया Tech Dev. इसके बाद नीचे यहाँ पे टाइप है slide number, तो आप इसको चेक कर दीजिए। इसको चेक करने से आपका जो स्लाइड है उसके ऊपर आपको स्लाइड का नंबर भी दिखाई देगा। अगर आप इसको अनचेक करेंगे तो आपके स्लाइड के ऊपर कोई भी slide number दिखाई नहीं देगा। ओके, इसके बाद नीचे यहाँ पे टाइप है do not show on the first slide, तो अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो आपका slide number है ये आपके slide number वन पे दिखाई नहीं देगा, आपके slide number टू पे आपका slide number दिखाई देगा। ओके, तो मैं इसको अनचेक ही रहने देता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर तीन बटन मिलेगा। पहला आपको मिलेगा अप्लाई टू ऑल का, सेकेंड आपको मिलेगा अप्लाई का और थर्ड आपको मिलेगा कैंसिल का। अगर आप यहाँ पर अप्लाई टू ऑल के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो फॉर्मेट है ये सभी स्लाइड के ऊपर अप्लाई हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे अप्लाई के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो फॉर्मेट है केवल आपके सेलेक्टेड स्लाइड के ऊपर अप्लाई होगा। अगर आप कैंसिल के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो सेटअप है ये कैंसिल हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे अप्लाई के ऊपर क्लिक कर दिया क्योंकि मेरे पास एक स्लाइड है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि केवल एक स्लाइड के ऊपर लगे। तो आप अगर सभी स्लाइड के ऊपर लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई टू ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए। तो मैंने यहाँ पे अप्लाई के ऊपर क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं लेफ़्ट साइड में मेरा यहाँ पे date and time आ गया। इसके बाद यहाँ पे सेंटर में आ गया मेरा Tech Dev नाम और राइट साइड में यहाँ पे आ गया slide number जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा header and footer ऑप्शन, जिससे आप अपने स्लाइड के अंदर header and footer लगा सकते हैं। ओके, तो ये थे इंसर्ट मेनू कुछ ऑप्शन जिसके बारे में मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बताया। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो thanks for watching my video.